दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला में प्रस्तुत है सामान्य विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन। इसमें हम प्रमुख आविष्कार और उनके आविष्कारकों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। दोस्तों ये प्रश्न आपके आगामी परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आरओ आरओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, लोअर पीसीएस, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाओं के साथ अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों जैसे उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और एमपीपीसीएस द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं सामान्य विज्ञान के अंतर्गत प्रमुख आविष्कार और आविष्कारकों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, मशीन गन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखिएगा जेम्स पकल। देखिए जेम्स पकल के द्वारा दोस्तों मशीन गन का आविष्कार किया गया था। जेम्स पकल सोलह सौ सड़सठ से सत्रह सौ चौबीस एक अंग्रेज आविष्कारक, वकील और लेखक थे। सत्रह सौ अट्ठारह में इन्होंने एक बहुशाट गन का आविष्कार किया जिसे मशीन गन कहा जाता है, इसलिए इन्हें मशीन गन का पिता कहते हैं। जे एल बेयर्ड ने आप जानते हैं टीवी और कार्ल बेंज ने पेट्रोल चालित कार का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, थर्मोस्कोप प्रारंभिक थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? आपको बताना है। तो उत्तर है गैलीलियो ने। दोस्तों थर्मामीटर या थर्मोस्कोप का आविष्कार इटली के भौतिकविद गैलीलियो के द्वारा किया गया था। एक और प्रश्न है दूरबीन। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो दूरबीन का आविष्कार भी सोलह सौ नौ में इटली के वैज्ञानिक गैलीलियो के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, माइक्रोस्कोप का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके अध्ययन में किया जाता है? तो आप याद रखिए माइक्रोस्कोप का प्रयोग सूक्ष्म और पास की वस्तुओं के अध्ययन में किया जाता है, क्योंकि माइक्रोस्कोप माइक्रोस्कोप से बहुत छोटी वस्तुएं भी बड़ी दिखाई देने लगती हैं, जिससे उनके बारे में जानकारी की जा सकती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व की विशालतम दूरबीन कौन सी है? आपको बताना है। तो उत्तर है आइस क्यूब दूरबीन। दोस्तों दिसंबर दो हज़ार दस में आइस क्यूब दूरबीन विश्व की विशालतम न्यूट्रिनो दूरबीन थी। अंटार्कटिका में स्थित इस दूरबीन का डिजाइन विस्कॉन्सिन विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने तैयार किया है। इसके अलावा डेनियल ए इनो डेनियल के इनोए सौर दूरबीन विश्व की विशालतम सौर दूरबीन है और ये दूरबीन हवाई में स्थापित है।
अगला प्रश्न सुमेलन करना है। यहाँ पर देखिए कुछ प्रमुख आविष्कार और उनके आविष्कारकों का सुमेलन करना है। तो टाइपराइटर का आविष्कार सोल्स ने किया था, एक्सरे किरणों का आविष्कार रोएंटजन ने, रेडियो की खोज मार्कोनी ने और सेफ्टी लैंप डेवी के द्वारा विकसित किया गया था। तो याद रखिएगा दो, तीन, चार और एक, ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। आप देख सकते हैं दोस्तों, टाइपराइटर का आविष्कार सोल्स ने अठारह सौ सड़सठ में, एक्सरे किरणों का आविष्कार विल्हम रोएंटजन ने अठारह सौ पंचानवे में और रेडियो का जी मार्कोनी ने 1901 में और सेफ्टी लैंप का आविष्कार डेवी ने किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, विल्हेम रोएंटजन ने आविष्कार किया था किसका? तो उत्तर है एक्सरे मशीन का, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से कौन अपने बेटे के साथ भौतिकी के नोबेल पुरस्कार का सह विजेता था? तो ये हैं विलियम हेनरी ब्रैग। दोस्तों, ब्रिटिश भौतिक और रसायन विज्ञानी विलियम हेनरी ब्रैग ने 1915 का भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार अपने पुत्र विलियम लॉरेंस ब्रैग के साथ संयुक्त रूप से प्राप्त किया। अपने पुत्र के सहयोग से इन्होंने एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर का आविष्कार किया और इस यंत्र की सहायता से परमाणुओं और क्रिस्टलों के विन्यासों को स्पष्ट किया था। अगला प्रश्न है, निम्न को सुमेलित करिए आविष्कार और आविष्कारकों में। तो जॉन गुटेनबर्ग ने दोस्तों प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया था, रोएंटजन ने एक्सरे किरणों की खोज की थी और माइकल फैराडे इन्होंने डायनेमो का आविष्कार किया और अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने दोस्तों टेलीफोन का आविष्कार किया था। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा दो, तीन, चार और एक। तो यहाँ पर कौन सा उत्तर हो जाएगा? दो, दो, चार, तीन और एक है। तो दो, तीन, चार और एक है दोस्तों, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो आप जानते हैं भाप के इंजन का आविष्कार सोलह सौ अंठानवे में दोस्तों जेम्स वाट ने किया था और सोलह सौ अट्ठानवे में थॉमस सेवरी ने पहले क्रियात्मक भाप चलित इंजन का निर्माण किया। 1712 में थॉमस न्यूकोमन ने पहले व्यावसायिक भाप के इंजन का निर्माण किया। दोनों ही इंजन खदानों से पानी निकालने में प्रयुक्त हुए और स्कॉटलैंड के आविष्कारक जेम्स वाट ने इन इंजनों में सबसे महत्वपूर्ण सुधार किए, जिससे इन इंजनों का प्रयोग खदानों से पानी निकालने के अतिरिक्त अन्य उद्योगों में भी संभव हो सका। और यही कारण है कि जेम्स वाट को भाप इंजन का आविष्कारक माना जाता है।
अगला प्रश्न है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? तो ग्राहम बेल ने, और 1876 में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रिक बल्ब की खोज किसने की थी? तो आप जानते हैं थॉमस एल्वा एडिसन ने, जो कि अमेरिकी वैज्ञानिक थे, इन्होंने विद्युत बल्ब की खोज की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, गैस इंजन की खोज किसने की थी? तो उत्तर है डेमलर ने। डीजल इंजन की खोज रुडोल्फ डीजल ने अठारह सौ पंचानवे में, सेफ्टी लैम्प की खोज हैम्फ्री डेवी ने, कार्ब्यूरेटर की खोज जर्मनी के जी डेमलर ने 1876 में किया और गैस इंजन की खोज भी डेमलर ने किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन है? तो आप जान लीजिए वाटरमैन। फाउंटेन पेन के आविष्कारक लेविस एडसन वाटरमैन ने अठारह सौ तिरासी में न्यूयॉर्क शहर में किया था। वाटरमैन ने अपने इस उत्पाद का पेटेंट अठारह सौ चौरासी में कराया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, राडार का आविष्कारक कौन था? आपको बताना है। तो राडार का आविष्कारक रॉबर्ट वाटसन था। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। स्कॉटिश भौतिकविद रॉबर्ट वाटसन ने व रॉबर्ट्स वाट ने 1930 में पहली प्रायोगिक राडार <clears throat> यानी रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग व्यवस्था का विकास किया था। द्वितीय विश्व युद्ध में इस व्यवस्था का उपयोग हवाई हमलों से पूर्व सचेत करने के लिए किया गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया था? तो याद रखिएगा, अल्फ्रेड नोबेल ने दोस्तों डायनामाइट का आविष्कार किया था। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। और स्वीडिश वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा डायनामाइट का आविष्कार किया गया और विश्व प्रसिद्ध नोबेल पुरस्कार इनके द्वारा स्थापित ट्रस्ट द्वारा दिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? आपको बताना है। तो जे एल बेयर्ड। दोस्तों जॉन लोगी बेयर्ड ने 1926 में ब्रिटेन में जो है टीवी का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न है, जे एल बेयर्ड का नाम किस आविष्कार के साथ जुड़ा हुआ है? तो उत्तर है जे एल बेयर्ड का नाम टेलीविज़न के आविष्कार के साथ जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में से किसने लेजर का आविष्कार किया था? तो उत्तर है थियोडोर मैमन ने। याद रखिएगा दोस्तों, थियोडोर मैमन एक वैज्ञानिक रहे, इन्होंने लेजर का आविष्कार किया था। लेजर का आविष्कार अमेरिकी वैज्ञानिक थियोडोर मैमन ने किया। 16 मई 1960 को रूबी क्रिस्टल से लाल रंग की किरणें पैदा करने में सफल हुए और लेजर यानी light amplification by the stimulated emission of radiation का संक्षिप्त रूप है। कुछ लोग गार्डन गुड को भी लेजर के प्रथम आविष्कारक की संज्ञा देते हैं, लेकिन गुड को मैमन से पेटेंट बाद में मिलने के कारण थियोडोर मैमन को ही लेसर का आधिकारिक आविष्कारक माना जाता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, आपको बताना है। जेम्स वाट वाष्प इंजन सही है, एजी बेल टेलीफोन सही है, और जे एल बेयर्ड टेलीविज़न सही है, जे पर्किंस पेंसिलिन ये आपका सही नहीं है। दोस्तों पेनिसिलिन जो है वो एंटीबायोटिक्स का समूह है जिसकी उत्पत्ति पेनिसिलियम कवक से हुई है और सभी पेनिसिलिन बीटा लैक्टेम एंटीबायोटिक होते हैं और ऐसे जीवाणुगत संक्रमण के इलाज में प्रयुक्त किए जाते हैं जो कि आमतौर पर ग्राम पॉजिटिव जीवधारियों के कारण होते हैं। पेनिसिलिन की खोज का श्रेय 1928 में स्कॉटिश वैज्ञानिक और नोबेल पुरस्कार विजेता अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को जाता है। अगला प्रश्न है, पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? तो उत्तर है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किस चीज़ की खोज की थी? तो पेनिसिलिन की। और सर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसकी खोज की थी? तो आप जानते हैं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। फ्लेमिंग ने क्या खोजा? पे, तो पेनिसिलिन की खोज फ्लेमिंग के द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सुमेलित, अ, कौन सुमेलित क्रम में है? रेडियम। दोस्तों रेडियम की खोज जो है आप देख सकते हैं, सही क्रम बनाना है। तो रेडियम की खोज मैडम क्यूरी ने, पेनिसिलिन की खोज जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, एक्सरे की खोज, अ, डब्ल्यू के रोएंटजन और चेचक के टीके, टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था। तो दो एक चार तीन ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों रेडियम की खोज पियरे क्यूरी और मैडम क्यूरी ने अठारह सौ अट्ठानवे में की। पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1928 में, एक्स किरणों की खोज अठारह सौ पंचानवे में विल्हेम के रोएंटजन ने और एडवर्ड जेनर ने सत्रह सौ छियानवे में चेचक के टीके का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने एक्स किरणों का आविष्कार किया है? तो रोएंटजन ने। और निम्नलिखित को उनकी खोज के अनुसार कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। तो यहाँ पर देखिए डायोड, ट्रा-, ट्रांजिस्टर, डायोड, एसएमडी और इंटीग्रेटेड परिपथ। तो सबसे पहले डायोड का विकास हुआ था, डायोड यानी बी सबसे पहले आ जाएगा। उसके बाद ट्रांजिस्टर का आविष्कार हुआ, ए हो जाएगा। फिर उसके बाद, अ, एसएमडी का आविष्कार हुआ था तो सी हो जाएगा। और इंटीग्रेटेड परिपथ जो है आईसी चिप का विकास सबसे, सबसे बाद में हुआ है, तो बी ए सी डी, यहाँ पे क्रम B A C D option B आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आप जान लीजिए, अ, B A D C, B A D C हो जाएगा, अ, बी ए, अ, डी सी।
नहीं, बी ए सी डी। सबसे पहले आप देखिए उन्नीस सौ अट्ठावन में आईसी, फिर 60 में दोस्तों सतह पर लगने वाले अवयव यानी B A D C, option C आपका सही उत्तर हो जाएगा। आप देख सकते हैं डायोड की खोज 1904 में जॉन एम्ब्रोस फ्लेमिंग के द्वारा की गई, ट्रांजिस्टर 1947 में जॉन बार्डिन और वाल्टर ब्रैटन के द्वारा, और उन्नीस सौ अट्ठावन में आईसी चिप जैक विल्बी के द्वारा और आईबीएम के द्वारा 1960 के दशक में एसएमडी की खोज की गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करिए और दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करिए। अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की। चार्ल्स डार्विन, दोस्तों चार्ल्स डार्विन ने विकास का सिद्धांत दिया और मैडम क्यूरी ने रेडियम का पृथक्करण किया था। तो याद रखिएगा दो तीन एक चार, दो तीन एक चार आपका सही विकल्प हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों अल्फ्रेड बर्नार्ड नोबेल स्वीडन के प्रसिद्ध रसायन शास्त्री थे। इन्होंने डायनामाइट नामक विस्फोटक का आविष्कार किया। पेनिसिलिन की खोज 1928 में स्कॉटिश वैज्ञानिक अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की। चार्ल्स डार्विन ने विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और मैडम क्यूरी ने रेडियम की खोज की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, ब्लैक होल के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? तो भारतीय मूल के अमेरिकी वैज्ञानिक एस चंद्रशेखर ने। दोस्तों ब्लैक होल ऐसा खगोलीय क्षेत्र है जिसका गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र इतना शक्तिशाली होता है कि प्रकाश सहित कुछ भी इसके खिंचाव से बच नहीं सकता। भारतीय अमेरिकी खगोलविद एस चंद्रशेखर जो है चंद्रशेखर सीमा के सिद्धांत का इन्होंने प्रतिपादन किया और उनके सिद्धांत के अनुसार सफ़ेद बौने तारे एक निश्चित द्रव्यमान प्राप्त करने के बाद अपने भार में और वृद्धि नहीं कर सकते, इसलिए वे ब्लैक होल बन जाते हैं। उन्होंने बताया कि जिन तारों का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से एक दशमलव चार चार गुना अधिक होता है, वे अंततः सिकुड़ कर बहुत भारी हो जाते हैं और इस योगदान के लिए उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया। और हाल में खगोलविदों ने इवेंट होराइजन दूरबीन की मदद से किसी ब्लैक होल का प्रथम चित्र लेने में सफलता प्राप्त की है। अगला प्रश्न है, वैज्ञानिक एस चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार किस कार्य के लिए दिया गया था? तो उत्तर है नक्षत्र भौतिकी के आ, में विकास में योगदान देने के लिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में किसने यह सिद्ध किया कि सूर्य के द्रव्यमान से एक दशमलव चार चार गुना कम द्रव्यमान वाले तारे मृत होकर श्वेत तारे या व्हाइट ड्वार्फ बन जाते हैं? तो उत्तर है एस चंद्रशेखर ने।
अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न, प्रकाश वैद्युत प्रभाव के आविष्कर्ता कौन थे? ऑप्शन है हर्ट्ज, आइंस्टीन, प्लांक या बोर। तो सही उत्तर है हर्ट्ज। किसी पदार्थ द्वारा बहुत ही छोटी तरंग दैर्घ्य के विद्युत चुम्बकीय विकिरण से ऊर्जा के अवशोषण के फलस्वरूप उसमें से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है, इसे प्रकाश विद्युत प्रभाव के नाम से जानते हैं। और इस प्रभाव की खोज सबसे पहले अठारह सौ सत्तासी में हेनरिच हर्ट्ज ने की थी और इस घटना को हर्ट्ज प्रभाव के नाम से भी जाना जाता है। आइंस्टीन को प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या और इसके नियम का आविष्कार का श्रेय प्राप्त है और इसके लिए जो है आइंस्टीन को 1921 में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन प्रसिद्ध हैं किसके लिए? तो उत्तर है प्रकाश विद्युत प्रभाव या फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए। आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था किस क्षेत्र में? तो याद रखिएगा, बहुत साथी गलत कर देते हैं, सापेक्षता के सिद्धांत के लिए नहीं बल्कि प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या के लिए आइंस्टीन को 1921 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था तो प्रकाश वैद्युत प्रभाव के लिए। और देखिए आइंस्टाइन को किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो प्रकाश विद्युत सिद्धांत के लिए। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों यही प्रश्न देखिए बार-बार पूछा गया है। अगला प्रश्न है, आपेक्षिकता का सिद्धांत इनमें से किस वैज्ञानिक ने प्रस्तुत किया? आइंस्टीन, न्यूटन, हॉकिंग या मैडम क्यूरी? तो सही उत्तर है अल्बर्ट आइंस्टीन ने। दोस्तों आपेक्षिकता का सिद्धांत अल्बर्ट आइंस्टीन ने प्रस्तुत किया था। ये सिद्धांत दो अंतरसंबद्ध परिकल्पनाओं, सामान्य आपेक्षिक सापेक्षिकता और विशिष्ट आपेक्षिकता पर आधारित है। जहाँ सामान्य आपेक्षिकता का सिद्धांत गुरुत्वाकर्षण बल की उपस्थिति में सभी भौतिक घटनाओं पर लागू होता है, वहीं विशिष्ट आपेक्षिकता सिद्धांत गुरुत्व की अनुपस्थिति में सभी भौतिक घटनाओं पर लागू होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आइंस्टीन के E बराबर एम सी स्क्वायर में सी किसका द्योतक है? तो सी प्रकाश की गति का है। E बराबर एम सी स्क्वायर, सी जो है प्रकाश की गति का द्योतक है। E बराबर एनर्जी और एम द्रव्यमान होता है, सी प्रकाश की गति है। अगला प्रश्न है, अल्बर्ट आइंस्टीन कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में निपुण था? तो उत्तर है वायलिन बजाने में, और अल्बर्ट आइंस्टीन पियानो और वायलिन बजाते थे। अगला प्रश्न है, भौतिकी में चतुर्थ आयाम का परिचय किसने दिया था? ऑप्शन है न्यूटन, आइंस्टीन, गैलीलियो या नील बोर्स। तो सही उत्तर है आइंस्टीन ने। याद रखिएगा, विख्यात वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन ने किसी भौतिक परिघटना को संदर्भित करने के लिए एक्स वाई जेड निर्देशांकों के साथ टाइम को भी एक आयाम मानकर चतुर्थ आयाम को आवश्यक बताया और सैद्धांतिक रूप में इसे सिद्ध करके दिखाया।
अगला प्रश्न है दोस्तों, सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार कब प्राप्त हुआ था? तो उत्तर है 1930 में। दोस्तों, भारतीय वैज्ञानिक सी वी रमन को रमन प्रभाव की खोज के लिए वर्ष 1930 में भौतिक विज्ञान का नोबेल पुरस्कार दिया गया। रमन प्रभाव के महत्व को देखते हुए इसके आविष्कार की तिथि 28 फरवरी को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रसिद्ध भारतीय भौतिकविद डॉक्टर सी वी रमन को उनके कार्य पर उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था कब? तो उत्तर है 1930 में। अगला प्रश्न है, किस स्मृति में 28 फरवरी को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, देखिए रमन प्रभाव दिवस या रमन प्रभाव की खोज के रूप में 28 फरवरी को प्रतिवर्ष भारत में नेशनल साइंस डे या राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। भारत का राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब है? तो ये 28 फरवरी है। और प्रश्न है कि किस वैज्ञानिक का जन्मदिन राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये प्रश्न सही नहीं है दोस्तों, आप जान लीजिए कि ये सी वी रमन का जन्मदिन नहीं है, बल्कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस याद रखिएगा प्रतिवर्ष 28 फरवरी को रमन प्रभाव की खोज के लिए दिया जाता, मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, वर्ष 1988 में किसकी जन्म शताब्दी मनाई गई? तो उत्तर है सी वी रमन की। दोस्तों, सी वी रमन की जो जन्मतिथि है 7 नवंबर 1888 और मृत्यु 21 नवंबर 1970 है। 1988 में सी वी रमन की जन्म शताब्दी मनाई गई। अगला प्रश्न है, हाल में बना the man who knew infinity शीर्षक वाला चलचित्र किसके जीवन पर आधारित है? तो उत्तर है एस रामानुजन के जीवन पर आधारित है। दोस्तों, the man who knew infinity वर्ष 2015 में रिलीज हुई ब्रिटिश फिल्म है, जो इसी नाम से चर्चित रॉबर्ट कैनिगेल के उपन्यास पर आधारित है। ये फिल्म भारतीय गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन के जीवन पर आधारित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से किसने नवीन सापेक्षिकता सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? तो उत्तर है जे बी नार्लीकर ने। दोस्तों, जे बी नार्लीकर, जयंत विष्णु नार्लीकर ने नवीन सापेक्षता सिद्धांत का प्रतिपादन किया। उन्होंने वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर फ्रेड होयले के साथ मिलकर आइंस्टीन के सापेक्षिकता सिद्धांत में संशोधन करके ये सिद्धांत प्रस्तुत किया है। अगला प्रश्न है, देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे, निम्नलिखित में से किसे जेवी नार्लिकर के अनुसार अभी तक विज्ञान नहीं माना जाता है? ऑप्शन है ज्योतिष, खगोल की, ब्रह्मांड की या नैनो प्रौद्योगिकी। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों ज्योतिष को। दोस्तों जेवी नार्लिकर के अनुसार ज्योतिष या एस्ट्रोलॉजी को अभी विज्ञान नहीं माना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में परमाणु ऊर्जा का जनक किस वैज्ञानिक को कहा जाता है? तो याद रखिएगा, भारत में परमाणु ऊर्जा का जनक होमी जे भाभा यानी होमी जहांगीर भाभा हैं। होमी जहांगीर भाभा भारतीय नाभिकीय भौतिक शास्त्री थे। इन्होंने भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के विकास में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया। इन्हें भारत के परमाणु कार्यक्रम का जनक माना जाता है। अगला प्रश्न है, होमी भाभा पुरस्कार किस क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? तो सही उत्तर है नाभिकीय ऊर्जा, ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों होमी जहांगीर भाभा भारत के परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के जनक थे। इनकी स्मृति में नाभिकीय ऊर्जा के क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाले वैज्ञानिकों को होमी भाभा पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न है, स्टीफन हॉकिंग कौन से, कौन है? तो ये एक वैज्ञानिक हैं। स्टीफन हॉकिंग एक प्रसिद्ध भौतिक वैज्ञानिक थे और मोटर न्यूरॉन बीमारी से पीड़ित होने के बावजूद उन्होंने ब्रह्मांड विज्ञान के क्षेत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया। 14 मार्च 2018 को इनका निधन हो गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से किसने भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों विषयों में अनुसंधान किया है? तो सही उत्तर है जगदीश चंद्र बोस। दोस्तों जगदीश चंद्र बोस भारत के प्रसिद्ध भौतिकविद, जीव और वनस्पति विज्ञानी थे। इन्होंने रेडियो और माइक्रोवेव सिग्नलों के विषय में अनुसंधान के साथ वनस्पति विज्ञान के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण योगदान दिया। इन्होंने विभिन्न उद्दीपनों के लिए, उद्दीपनों के विरुद्ध पौधों की प्रतिक्रिया मापने के लिए क्रेस्कोग्राफ नामक यंत्र का आविष्कार किया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, सूची एक का सूची दो से सुमेलन करना है। यहाँ पर देखिए डॉक्टर राजा रमन्ना नाभिकीय भौतिकी से संबंधित हैं। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, दोस्तों आप जान लीजिए एम एस स्वामीनाथन ये कृषि वैज्ञानिक, कृषि विज्ञान से संबंधित हैं। यू आर राव अंतरिक्ष अनुसंधान से और मेघनाथ शाह, दोस्तों आप जान लीजिए मेघनाथ शाह उष्मागतिकी और खगोल भौतिकी से संबंधित हैं। तो इस तरह से सही मिलान हो जाएगा, आप देख सकते हैं सही मिलान आपका ये दो पाँच चार तीन हो जाएगा। और आप जान लीजिए डॉक्टर राजा रमन्ना भारत के प्रसिद्ध नाभिकीय भौतिकीविद थे, उन्हें भारत के नाभिकीय कार्यक्रम का जनक कहा जाता है। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन भारत के प्रसिद्ध कृषि वैज्ञानिक हैं, उन्हें भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। यू आर राव प्रसिद्ध अंतरिक्ष वैज्ञानिक और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के पूर्व चेयरमैन थे। और मेघनाथ साहा सुप्रसिद्ध भारतीय खगोल विज्ञानी थे, वे शाह समीकरण के प्रतिपादन के लिए प्रसिद्ध हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, उष्मीय आयनन सिद्धांत किसकी महत्वपूर्ण देन है? तो सही उत्तर है डॉक्टर मेघनाद शाह की। एम एन शाह महत्वपूर्ण योगदान इनका उष्मीय आयनन सिद्धांत प्रतिपादित करना रहा है। एच जे भाभा को अंतरिक्ष किरणों की बौछार का सिद्धांत और भारत में परमाणु कार्यक्रम के जनक के रूप में जाना जाता है। सी वी रमन प्रकाश के प्रकीर्णन से संबंधित रमन प्रभाव से संबंधित हैं। और जे सी बोस दोस्तों बेतार संदेश, पौधों में चेतना की खोज, क्रेस्कोग्राफ के आविष्कार के लिए जानते हैं, जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में अणुबम के विकास में कौन संबंधित है? आपको बताना है। तो सही उत्तर है राजा रमन्ना, ऑप्शन सी सही उत्तर है। दोस्तों भौतिक विज्ञानी डॉक्टर राजा रमन्ना 1974 में भारत के प्रथम परमाणु परीक्षण के मुख्य सूत्रधार रहे। ये विखंडन भौतिकी के विकास से संबंधित थे। वे भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर यानी बार्क के निदेशक और परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष भी थे। 24 सितंबर 2004 को मुंबई में इनका निधन हो गया था। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से कौन नोबेल पुरस्कार विजेता नहीं है? Hargobind Khorana, C V Raman, S Chandrasekhar और जगदीश चंद्र बोस। तो सही उत्तर है जगदीश चंद्र बोस। दोस्तों आप जान लीजिए, हरगोविंद खुराना को 1968 में चिकित्सा के क्षेत्र में, सी वी रमन को 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। जगदीश चंद्र बोस नोबेल पुरस्कार प्राप्त करता नहीं है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। घटनाचक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला में सामान्य विज्ञान के अंतर्गत आविष्कार और आविष्कारकों के संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का ये वीडियो था। इसके बाद हम भौतिक विज्ञान के विविध प्रश्नों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी होंगे। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।